हेलो बच्चों, welcome to Rezang La education. My name is Nitesh और आज है हमारा thermodynamics का सिक्स लेक्चर। तो चलो आज हम पढ़ते हैं। देखो, हमने एक क्लास में adiabatic प्रोसेस के बारे में पढ़ा था, है ना। हमने क्या पढ़ा था कि जो हमारे पास adiabatic प्रोसेस होती है, आज हम क्या करने वाले हैं पहले ये देखते हैं कि adiabatic प्रोसेस और isothermal प्रोसेस में डिफ्रेंशिएट कैसे करें। हमने ये देखा था कि adiabatic प्रोसेस होती क्या है, हमने ये भी देखा था कि isothermal प्रोसेस क्या होती है। उनका हमने पीवी कर्व जो जब ड्रॉ किया था, पीवी कर्व याद है ना, जब हमने पीवी कर्व उनका ड्रॉ किया था तो दोनों का ही पीवी कर्व की कुछ ऐसे आ रहा था स्लोप, है ना। जो पीवी कर्व आ रहा था वो ऐसे आ रहा था, कुछ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला टाइप आ रहा था, दोनों का ही ऐसा आ रहा था। तो दोनों में डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे? अगर मान लो मैंने एक ये बना दिया और एक मैंने ये बना दिया, मुझे ये बताना है कि इन दोनों में इन दोनों में से कौन सा isothermal है, कौन सा adiabatic है, तो इन दोनों में डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे वो हम पढ़ने वाले हैं आज। कि एक पीवी कर्व में जब हमारे पास गैस है वो isothermal है या फिर वो adiabatic है, ये कैसे पहचानेंगे। जब एक्सपेंशन हो रहा है तब क्या है, जब कंप्रेशन हो रहा है तब क्या होगा, ये हम पढ़ेंगे आज, ठीक है। एक हम पढ़ेंगे, कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे। कैसे न्यूमेरिकल्स करेंगे, इंपॉर्टेंट है काफ़ी। जैसे एक ग्राफ हमने ले लिया, मान लो एक कोई भी ग्राफ ले लिया, पीवी कर्व ले लिया, हमें पीवी कर्व में एक ग्राफ दिया हुआ है, एक कोई भी एक प्रोसेस दी हुई है, एक गैस दी हुई है जो कुछ प्रोसेस से होके जा रही है, हमें एक ग्राफ को दूसरे ग्राफ में कन्वर्ट करना है। तो हम ग्राफ जैसे पीवी को हमने पीटी में कन्वर्ट कर दिया या वीटी में कन्वर्ट कर दिया, तो एक ग्राफ को दूसरे ग्राफ में कैसे कन्वर्ट किया जाता है ये भी आज हम करने वाले हैं। तो चलो आज का लेक्चर हम करते हैं स्टार्ट। तो चलो सबसे पहले हमारे पास आती है adiabatic प्रोसेस। अब हमने ये तो देखा था कि adiabatic प्रोसेस में जो इक्वेशन आती है वो क्या आती है, PV PV raise to power gamma is equal to some constant C। C कोई भी एक कांस्टेंट है, ठीक है। एक हमने isothermal भी पढ़ा था, है ना, isothermal प्रोसेस। Isothermal प्रोसेस में हमने क्या पढ़ा था, isothermal प्रोसेस में हमने पढ़ा था कि जो PV is equal to some constant, यहाँ पे क्या था, PV सम कांस्टेंट के इक्वल था, और adiabatic में PV raise to power PV raise to power gamma some constant के इक्वल था। चलो अब देखते हैं इनमें डिफ्रेंशिएट कर कैसे करते हैं। यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे सबसे पहले isothermal की बात करते हैं। चलो पहले बात करते हैं फॉर isothermal.
isothermal प्रोसेस में क्या होगा, निकालना क्या है हमें ये देख लो पहले। हमारे पास जो पीवी कर्व आता है वो कैसा आता है, ये हमारे पास मान लो वी हो गया और ये पी हो गया। पीवी कर्व कैसा आएगा, ये पी हो गया और ये वी हो गया। ग्राफ कुछ ऐसा आता है, है ना। मैं कुछ डिफाइन नहीं कर रही कि ये isothermal का है या फिर adiabatic का। ग्राफ कुछ ऐसा आएगा, दोनों ही केसेस में हमें कुछ ऐसा ही ग्राफ दिखने को मिलता है, है ना, ऐसा ही ग्राफ देखने को मिलता है। अब जो ये ग्राफ है इसका स्लोप कैसे पता करेंगे, देखो मेन चीज़ तो यही है कि मान लो एक ये आ गया और दूसरा आ गया हमारे पास ये। अब मेन चीज़ तो ये है कि हम इनका क्या पता कर ले, स्लोप पता कर ले। अगर हमें ये पता लग जाए कि किसका स्लोप ज़्यादा है तो हम इजीली डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि कौन सी isothermal है कौन सी adiabatic है। मतलब हमें निकालना क्या है, हमें फाइनली निकालना है इनका स्लोप, कि isothermal का स्लोप क्या होगा, किसका स्लोप ज़्यादा होगा, जिसका स्लोप ज़्यादा होगा देख लेंगे वो कौन सी प्रोसेस आएगी। मतलब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है इनका स्लोप, हमें इनका स्लोप निकालना है। अब स्लोप निकालना तो आप लोगों को आता है, स्लोप कैसे निकालते हैं कि मान लो मेरे पास ये कोई भी ये वाई एक्सिस हो गई और ये हमारे पास हो गई एक्स एक्सिस, ये मेरे पास कोई भी एक लाइन है, इसका स्लोप कैसे निकालते हैं। देखो ये एक लाइन है, इसमें कोई भी दो पॉइंट ले लो, मैंने मान लो यहाँ से यहाँ तक ये दो पॉइंट ले लिए, या फिर मैंने ये वाले दो पॉइंट ले लिए, या फिर मैंने लास्ट वाले ही दो पॉइंट ले लिए, कहीं पे भी कोई भी दो पॉइंट हो स्लोप यहाँ पे हमेशा इक्वल आएगा, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन है और स्ट्रेट लाइन का स्लोप है वो हर जगह पे इक्वल होगा। तो यहाँ पे स्लोप को हम लिख सकते हैं वाई बाई एक्स लिख दो या फिर D Y by D X लिख दो, दोनों ही जगह पे इक्वल आएगा। लेकिन जब हमारे पास प्रोसेस कुछ ऐसे आने लग जाती है, है ना, ये हम बाद में पढ़ेंगे, पहले स्लोप का ही देख लेते हैं। जब हमारे पास प्रोसेस कुछ ऐसे आने लग जाती है या फिर स्लोप कुछ ऐसे आने लग जाते हैं, कैसे कि ये y हो गया और ये x हो गया, ये कुछ ऐसा स्लोप मतलब कुछ ऐसी प्रोसेस आ गई हमारे पास, ग्राफ कुछ ऐसा आ गया। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हर जगह पे स्लोप आप लोगों को अलग दिखेंगे। जैसे अगर मैं इस पॉइंट की बात करूँ तो इस पॉइंट पे स्लोप क्या होगा, स्लोप कैसे निकालते हैं कि इस पॉइंट को के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ कर दो, ये मैंने इसके ऊपर एक टेंजेंट ड्रॉ कर दिया, ये हो गया इस पॉइंट का स्लोप। अगर मैं इस पॉइंट का स्लोप निकालूं तो ये हो गया इस पॉइंट का स्लोप, तो दोनों का स्लोप क्या है, अलग है। ऐसे ही और पॉइंट्स का स्लोप निकालेंगे तो सभी का स्लोप क्या आएगा, अलग अलग आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्लोप निकालने के लिए हम किसी भी पॉइंट का स्लोप निकालने के लिए हम यूज करते हैं d y by d x. मतलब यहाँ पे हम क्या निकाल लें, d y by d x निकाल लो। यहाँ पे भी d y by d x काम करेगा, d y by d x हमेशा काम करेगा, कभी भी कर लो, कभी भी देख लो, d y by d x small change को दिखाता है, है ना, छोटी सी जगह में कितना चेंज है, फिर उससे आगे कितना चेंज है, फिर उससे आगे कितना चेंज है, d y by d x हर जगह पे सेम आएगा, सॉरी हर जगह पे काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या निकालेंगे, ये d y by d x क्या बताएगा, ये dy by D x बताएगा, स्लोप को बताएगा। अब बात करते हैं हम अपने isothermal और adiabatic प्रोसेस का। मतलब हमें निकालना क्या है, हमें इनमें निकालना है स्लोप। निकालने के लिए हमें स्लोप तो निकालना ही है, मतलब स्लोप निकालने के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, dp by dv, ये y by है ना, ये हमारे पास y हो गया और ये x हो गया। हमें क्या निकालना पड़ेगा, dp by dv। और ये आता कैसे है, ये हमारे पास आता है tan थीटा से, है ना, tan थीटा से आता है। tan थीटा हमारे पास क्या होता है, tan थीटा होता है परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस होता है। तो परपेंडिकुलर इधर हो गया, ये बेस इधर हो गया, ठीक है। चलो, मतलब हमें इस, मतलब इतना तो आप लोगों ने मैथ्स पढ़ा होगा, हमें ये निकालना है कि स्लोप क्या होगा, dp बाय dv होगा। मैथ्स में आ चुका होगा ये सब चीज़ें, या मैथ्स में पढ़ लोगे। तो हमें isothermal में और adiabatic में निकालना क्या है, हमें निकालना है dp बाय dv। हमें स्लोप निकालना है और स्लोप निकालने के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा dp बाय dv, दोनों के केस में, ठीक है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले isothermal प्रोसेस की, ठीक है। isothermal प्रोसेस की, isothermal प्रोसेस की बात करते हैं। क्या आएगा isothermal प्रोसेस में, हमारे पास इक्वेशन होती है, वो होती है PV is equal to some constant C, PV is equal to some constant C, ठीक है। इसका डिफ्रेंशिएट कर दो या फिर इसका पार्शियल डिफरेंशिएशन कर दो, है ना, इसका पार्शियल डिफरेंशिएशन कर दो। पार्शियल डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं, मान लो मुझे x y is equal to some constant है, इनका पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है। पार्शियल डिफरेंशिएशन में क्या करते हैं, एक चीज़ को कांस्टेंट मानते हैं, दूसरे का डिफरेंशिएशन कर देते हैं, फिर इसको कांस्टेंट मानेंगे, इसका डिफरेंशिएशन कर देंगे। मतलब इसका करेंगे तो क्या होगा, x को मैंने कांस्टेंट माना, y का डिफरेंशिएशन कर दिया dy, प्लस y को कांस्टेंट माना, फिर मैंने x का डिफरेंशिएशन कर दिया और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन तो जीरो। इसका करते हैं, p को कांस्टेंट माना, v का, v का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, dv आ गया। फिर मैंने क्या किया, v को कांस्टेंट माना, p का डिफरेंशिएशन आ गया dp आ गया, और ये किसके इक्वल आ गया हमारे पास, जीरो के इक्वल आ गया। dp बाई dv निकाल लो, क्या आ जाएगा यहाँ पे हमारे पास, v dp which is equal to minus of p dv। तो dp बाई dv किसके इक्वल आ गया, dp बाई dv हमारे पास आ गया minus of p by v के इक्वल आ गया। तो dp बाई dv हमारे पास निकल चुका है और वो किसके इक्वल आया है, वन सेकेंड रुको, किसके इक्वल आया हमारे पास dp by dv minus p by v, ठीक है। माइनस तो दिखा रहा है कि ये नेगेटिव स्लोप होगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम adiabatic प्रोसेस की, आगे करते हैं। adiabatic प्रोसेस में क्या आएगा, adiabatic प्रोसेस, Adiabatic process, adiabatic sorry adiabatic process की हमारे पास इक्वेशन क्या थी? इक्वेशन थी हमारे पास PV raise to power gamma, PV raise to power gamma क्या हो गया हमारे पास? Constant. PV raise to power gamma is equal to some constant. फिर से इसका पार्शियल डिफरेंशिएशन कर दो, है ना, इसका क्या कर दो हमने, पार्शियल डिफरेंशिएशन क्या आ जाएगा हमारे पास, P कांस्टेंट, V की पावर गामा का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, पहले V की पावर गामा का डिफरेंशिएशन करो, क्या आ जाएगा, गामा आगे आ जाएगा, है ना, गामा क्या आएगा हमारे पास, गामा आगे आएगा इंटू we की power gamma minus one into D V, ठीक है, प्लस फिर उसके बाद v की पावर गामा कांस्टेंट, P का डिफरेंशिएशन क्या होगा, यहाँ पे P का डिफरेंशिएशन हो गया dP, V की which is equal to zero. V की पावर गामा का डिफरेंशिएशन समझ में आया, पहले हमने v की पावर गामा का डिफरेंशिएशन किया, फिर हमने v का डिफरेंशिएशन किया, है ना। अगर मान लो हमारे पास v की पावर टू है तो हम क्या करेंगे, टू we आता है इसका डिफरेंशिएशन, फिर हमने v का कर दिया इंटू डी वी, ऐसे किया है। चलो अब हम चलते हैं आगे, क्या आ गया हमें यहाँ से फिर से D P by D V निकालना है। मैंने क्या किया, v की पावर गामा, v की पावर गामा इंटू डी पी को मैंने इधर रख लिया और ये सारी चीज़ें उधर लेके गा जाओ, क्या आएगा, माइनस गामा पी वी की power gamma minus one into D V. D P by D V निकाल लो यहाँ से, D P by D V किसके इक्वल आएगा, minus gamma P into V की power gamma minus one divided by V की पावर गामा। ऊपर है वी की पावर गामा माइनस वन, नीचे है हमारे पास वी की पावर गामा, तो एक कैंसिल आउट हो जाएगा, ऊपर क्या बचेगा हमारे पास, D P by D V में ऊपर क्या बचा हमारे पास, minus gamma P into P into V की पावर माइनस वन। अब वी की पावर माइनस वन को नीचे ले आओ तो D P by D V किसके इक्वल आ गया हमारे पास, minus gamma P by V, ठीक है, ये आ गया हमारे पास D P by D V. दोनों के लिए हमारे पास D P by D V आ गया है। क्या आया है हमारे पास, देखो हमारे पास adiabatic के लिए तो क्या है, adiabatic के लिए हमारे पास D P by D V आया है minus gamma P by V, और isothermal के लिए आया है D P by D V आया है, ये adiabatic के लिए और ये isothermal के लिए क्या आया है, माइनस पी बाय वी, क्या है, माइनस पी बाय वी आया है, ठीक है, दोनों के लिए आ गया हमारे पास, ये वी है।
नेगेटिव तो हमारे पास स्लोप को दिखा रहा है। बाकी देखो हमारे पास गामा मैंने बताया था गामा सीपी बाई सीवी होता है, और गामा हमने निकाला भी था कि गामा की वैल्यू हमेशा वन से ज़्यादा ही आती है, है ना, नेगेटिव नहीं जाएगी, वन से ज़्यादा ही आएगी। तो गामा भी एक पॉजिटिव वैल्यू है। तो यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं कि डीपी बाई डीवी, डी मतलब वन से बड़ी है ये वाली वैल्यू, तो डीपी बाई डीवी किसका ज़्यादा होगा, है ना, ये gamma times P by V है और ये पी बाई वी है, मतलब ये वाली चीज़ ज़्यादा हो गई, मतलब डीपी बाई डीवी किसको दिखा रहा है, स्लोप को दिखा रहा है, तो मतलब इसका स्लोप ज़्यादा हो गया। ये हमारे पास क्या आ गया, slope of, slope of adiabatic क्या आ जाएगा, greater than slope of isothermal. Isothermal से ज़्यादा आ गया है ना, क्योंकि ये gamma times P by V है और ये पी बाई वी है, मतलब इसका स्लोप ज़्यादा होना चाहिए। इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं कि जो adiabatic होगा, adiabatic curve is more steeper than isothermal curve. Adiabatic curve होगा वो ज़्यादा स्टीपर होगा किसके, isothermal कर्व के, ठीक है। मतलब अगर देखो स्लोप की बात करें तो ये क्या है, इसका स्लोप जी-, जीरो है, फिर ये ऐसे बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, स्लोप बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, ज़्यादा स्टीप हो रहा है, ज़्यादा स्टीप हो रहा है, और ये नाइन्टी हो गया, मैक्सिमम हो गया, है ना। ये स्लोप घट रहा है, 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 और ये घट गया। मतलब अगर हम isothermal और adiabatic की बात करें तो अगर ये हमारे पास isothermal है, है ना, तो adiabatic का ज़्यादा होगा, adiabatic का स्लोप है वो ज़्यादा होगा। तो चलो अब नि-, देखते हैं कि कौन सा adiabatic होगा और कौन सा isothermal होगा। तो यहाँ पे हमारे पास दो केसेज आएंगे, एक तो एक्सपेंशन आएगा और एक कंप्रेशन, कि या तो एडियाबैटिकली एक्सपेंड हो रही है और आइसोथर्मली एक्सपेंड हो रही है, या फिर एडियाबैटिकली कंप्रेस हो रहे हैं या आइसोथर्मली कंप्रेस हो रहे हैं। तो पहले हम बात दोनों के साथ में ही बात करते हैं। एक हमारे पास आएगा एक्सपेंशन का कर्व, एक एक्सपेंशन का कर्व आएगा और एक हमारे पास आएगा कंप्रेशन, ठीक है। हमें पढ़ने हैं दो कर्व, एक तो एक्सपेंशन का और एक कंप्रेशन का। तो चलो बात करते हैं, पहले एक्सपेंशन की बात करते हैं। पहले कर्व बना लेते हैं कैसा आएगा।
हाँ ठीक है, ठीक है, चलो ये हमारे पास हो गया पी एंड वी, ठीक है, ये हमारे पास हो गया पी और ये हो गया वी, ये हो गया पी और ये हो गया वी, ठीक है। इनिशियल कंडीशन दोनों में सेम होगी, है ना, इनिशियल और फाइनल कंडीशन, तभी तो हम डिफरेंशिएट कर पाएंगे कि इनिशियली और फाइनल कंडीशन दोनों में सेम है, इनिशियल और फाइनल कंडीशन दोनों में सेम है। फिर हम देखेंगे isothermal में कर्व कैसा आएगा और adiabatic में कर्व कैसा आएगा जब वो इनिशियल से फाइनल स्टेट पे जाएंगे तब। तो यहाँ पे हमने मान लिया, फर्स्ट वाले केस की बात करते हैं। फर्स्ट वाले केस में मान लो यहाँ पे कोई एक गैस है, ठीक है, यहाँ पे एक गैस है, इनिशियल स्टेट इसकी ये वाली है, ये हो गई इसकी इनिशियल स्टेट, तो यहाँ पे दिखा देते हैं, ये हो गई इसकी इनिशियल स्टेट, मतलब वॉल्यूम है इसका वो क्या है, we one है। अब यहाँ से जो पिंक से हम लिखेंगे वो हम isothermal लिख लेते हैं, है ना। अब यहाँ से ये एक्सपेंड करेगी तो ये एक्सपेंड करके ये यहाँ पे पहुँच गई, ठीक है, एक्सपेंड करके ये यहाँ पे पहुँच गई, थोड़ा सा और सही बना देते हैं, या एक्सपेंड करके ये यहाँ पे पहुंच गई, ठीक है, ये हो गई हमारे पास, गंदा सा बन रहा है ये, ये हो गया हमारे पास, एक्सपेंड हो गई और ये यहाँ पे पहुंच गई। अब बात करते हैं ये किसका हो गया हमारे पास, ये हो गया हमारे पास isothermal का, isothermal का, ठीक है। अब बात करते हैं adiabatic की। adiabatic की, adiabatic का हमें पता है कि यहाँ से उसको भी यहाँ पे ही आना है, लेकिन यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे उसका स्लोप ज़्यादा होना चाहिए, मतलब उसको हम कैसे बनाएंगे, आना तो उसको भी यहीं पे ही था, लेकिन ये हमारे पास क्या आ गई, ये आ गया, ठीक है, ये हमारे पास बन गया, थोड़ा सा ये ज़्यादा हो गया, बस बस ठीक है। तो ये हमारे पास देखो इसका स्लोप क्या है, इसका अगर हम देखो जो हमारे पास isothermal का स्लोप ये वाला है, है ना, ये वाला है, किसी भी एक पॉइंट पे ड्रॉ करो लाइन, किसी भी एक पॉइंट पे ड्रॉ करो लाइन, कैसी आएगी लाइन, कैसी आएगी, ये वाली आ जाएगी, ये वाली, है ना। और isothermal के लिए क्या, adiabatic के लिए क्या आएगी हमारे पास, ये वाली आएगी। तो किसका स्लोप ज़्यादा है इसमें, adiabatic का। तो यहाँ से आप डायरेक्ट भी याद रख सकते हो, डायरेक्ट भी याद रख सकते हो कि ये किसका हो गया, adiabatic का। ये डायरेक्ट भी याद रख लो कि isothermal में जब एक्सपेंड होते हैं तो ऊपर वाला जो कर्व होता है वो किसका होता है, isothermal का, और नीचे वाला कर्व होता है वो किसका होता है, adiabatic का। या फिर स्लोप से इजीली याद रख लो, है ना, जिसका स्लोप ज़्यादा है वो हमारे पास क्या हो गया, adiabatic हो गया, और जिसका स्लोप कम है वो isothermal हो गया। अब बात करते हैं कंप्रेशन की। कंप्रेशन में क्या हो गया कि मान लो कि गैस है वो यहाँ पे है, हमारे पास गैस है, ये हमारे पास, अच्छा इसका चलो adiabatic का ही बना लेते हैं पहले। हाँ, ये हमारे पास गैस है, ये क्या हो रही है, एक्सपेंड हो रही है, है ना, ये क्या, सॉरी ये क्या हो रही है, कंप्रेस हो रही है। ये गैस हो गई वो कंप्रेस हो गई। ये कौन सा हो गया हमारे पास, ये हो गया हमारे पास adiabatic, adiabatic हो गई, ठीक है। अब दूसरी बात करते हैं, दूसरा हमारे पास क्या होगा, दूसरा हमारे पास होगा isothermal. Isothermal में गैस यहीं से स्टार्ट होगी लेकिन वो ऐसे चली जाएगी, ठीक है। ये हो गया हमारे पास, सही है, ये थोड़ा सा सही है ना, ये हो गया हमारे पास isothermal. ये हमारे पास इनिशियल स्टेट हो गई और ये हमारे पास हो गई फाइनल स्टेट, ठीक है। ये इनिशियल हो गई और ये फाइनल हो गई। पेपर में जब बनाओ तो इसको अच्छे से बनाना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखो स्लोप देखो, adiabatic का स्लोप ये है, isothermal का ये वाला है, है ना, इसका स्लोप ज़्यादा है, इसका स्लोप कम है, तो स्लोप से भी देख सकते हो, या फिर डायरेक्ट याद रख लो कि कंप्रेशन में क्या आएगा, ऊपर वाला isothermal, नीचे वाला adiabatic, सॉरी एक्सपेंशन में क्या आएगा, ऊपर वाला isothermal, नीचे वाला adiabatic. कंप्रेशन में क्या आएगा, कंप्रेशन में ऊपर वाला adiabatic, नीचे वाला isothermal, ठीक है। अब हम बात करते हैं, कैसे भी याद कर लो आपकी मर्जी है। अब हम बात करते हैं work डन की। Work डन की बात करें तो work डन क्या होगा हमारे पास, एक्सपेंशन की बात करते हैं, work डन हमारे पास होता है एरिया अंडर द कर्व, है ना, ये हमने बार बार पढ़ा हुआ है, मैं फिर से नहीं बता रही, एरिया अंडर द कर्व. अब यहाँ पे देखो किसका एरिया ज़्यादा है, अगर हम isothermal की बात करें तो isothermal के एरिया अंडर द कर्व ये वाला होगा, और अगर adiabatic की बात करें तो एरिया अंडर द कर्व ये वाला होगा। तो यहाँ पे आप लोगों को साफ दिख रहा होगा कि एरिया किसका ज़्यादा है, isothermal का ज़्यादा है। तो जब हम work डन की बात करते हैं तो ये हमारे पास होता है एरिया अंडर द कर्व, ये पता ही है। तो work डन हम ये लिख सकते हैं, work डन होगा वो isothermal में ज़्यादा होगा, कब, किससे, किससे? adiabatic से। और कब? In case of expansion. Expansion में जो वर्क डन है वो isothermal में ज़्यादा होगा adiabatic से। कंप्रेशन की बात करते हैं, कंप्रेशन में फिर से देख लो, adiabatic में ये वाला होगा और isothermal में ये वाला होगा। इसमें भी दिख रहा है कि adiabatic का work done ज़्यादा है, है ना। इसमें क्या दिख रहा है कि adiabatic का work done ज़्यादा है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि work done होगा वो हमारे पास होगा, work done जो हमारे पास होगा वो adiabatic में अब की बार ज़्यादा होगा, किससे? Work done in isothermal, isothermal से ज़्यादा होगा। ठीक है, सिंपल सी है ये वाली चीज़, work done में कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं, है ना। अब बात करते हैं हम आगे, एक न्यूमेरिकल करते हैं, इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है। चलो कि एक ग्राफ से दूसरे ग्राफ में कन्वर्ट कैसे करते हैं, एक एग्जांपल करते हैं। देखो यहाँ पे मैं तीन ग्राफ बना रही हूँ, मैंने तीन ग्राफ बनाए तीनों। ये वाला हमारे पास पीटी कर्व है, ये हमारे पास वीटी कर्व है, ये हमारे पास पीवी कर्व है। ठीक है, हमें दिया हुआ है कि पीटी कर्व में कोई एक ग्राफ है, पीटी कर्व में हमारे पास से कोई एक इक्वेशन है, वो कैसे दी हुई है, वो ऐसे दी हुई है। कोई एक गैस है वो ऐसे जा रही है, A B and C, A B और सी इस टाइप से जा रही है। ठीक है, दिख रहा है ना, हाँ, ए बी और सी ऐसे जा रही है। अब हमें ये बोल दिया कि इसी ग्राफ को ड्रॉ करो वीटी कर्व में और पीवी कर्व में, इसी ग्राफ को इन दोनों में ड्रॉ करना है। चलो स्टार्ट करते हैं, ए बी से स्टार्ट करते हैं ना, ए ए ले लेते हैं, चलो ए ले लेते हैं, ए ले लो। ए हमारे पास देखो, हम यहाँ, हमें नहीं पता कि ए यहाँ पे कहाँ आएगा, हो सकता है यहाँ पे आ जाए, हो सकता है यहाँ पे आ जाए। तो हम क्या करते हैं, कहीं बीच में से ले लेते हैं ताकि हमारे पास ऊपर नीचे सभी जगह जगह बचे। हमें नहीं पता कि इस वाले ग्राफ में ए बी के ऊपर आएगा नीचे आएगा, हमें नहीं पता, तो कहीं बीच में लेके चल लो।
ए से बी में देखो, ए से बी में टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है, मतलब ये कौन सी प्रोसेस है, isothermal है, है ना। ए से जब हम बी गए तो ये कैसी प्रोसेस है, isothermal है, है ना, टेम्परेचर कांस्टेंट है और वॉल्यूम है, प्रेशर है वो कम हो रहा है, है ना। प्रेशर यहाँ पे क्या था, ये हमारे पास क्या था, प्रेशर क्या था, P2 था, और यहाँ पे हमारे पास प्रेशर क्या हो गया, P1 हो गया। ऐसे यहाँ पे हमारे पास टेम्परेचर T1 है और ये टेम्परेचर क्या है हमारे पास, T2 है। तो प्रेशर है वो P2 से P1 पे चला गया है, ठीक है, प्रेशर P2 से P1 पे चला गया है, मतलब प्रेशर ज़्यादा था, P2 ज़्यादा है और P1 कम है, प्रेशर है डिक्रीज हो गया है, मतलब वॉल्यूम है वो क्या होना चाहिए, इंक्रीज होना चाहिए, है ना। हमें पता है isothermal में क्या होता है, isothermal में क्या होता है हमारे पास, P is inversely proportional to V, P is inversely proportional to V, मतलब प्रेशर बढ़ रहा है तो वॉल्यूम घटना चाहिए, प्रेशर कम हो रहा है तो वॉल्यूम ज़्यादा होना, बढ़ना चाहिए। तो यहाँ पे ए से बी में हम कैसे बना देंगे, दूसरा कलर ले लेते हैं। ए से बी में अगर ये हमारे पास मान लो ए है, है ना, ए से बी में प्रेशर क्या हो रहा है, टेम्परेचर कांस्टेंट आना चाहिए, ऐसा ही आएगा, लेकिन वॉल्यूम है वो बढ़ रहा होगा, है ना, वॉल्यूम है वो बढ़ रहा है। ये आ गया हमारे पास, ये ए हो गया और ये बी हो गया, मतलब वॉल्यूम है वो हमारे पास बढ़ रहा है, प्रेशर कम हो रहा है लेकिन वॉल्यूम है वो बढ़ रहा है। अब ए से, अब ए से बी गए, बी से सी में देखो, बी से अगर हम सी की बात करें, बी से सी की बात करो, बी से सी में हमारे पास प्रोसेस कैसी है, प्रोसेस है हमारे पास आइसोकोरिक, है ना, isothermal है ये, isothermal, ठीक है, isothermal है ये। बी से सी की बात करो, आइसो, ये हमारे पास बी से सी, बी से, अच्छा ये isothermal इसमें भी कर लेते हैं, पीवी कर्व में भी देख लेते हैं। पीवी कर्व में देखो ए से बी में कैसे आएगा, पीवी कर्व और देख लो, पीवी कर्व में ए से बी कैसे आएगा, ए से बी क्या है, प्रेशर टेम्परेचर है वो सेम है, टेम्परेचर सेम है, isothermal में टेम्परेचर सेम है, ग्राफ कैसा आता है, इस टाइप का ग्राफ आता है। थोड़ा सा और आगे बना लेते हैं, है ना, इस टाइप का ग्राफ आता है। अब यहाँ से क्या हो रहा है, ए से बी जा रहे हैं तो प्रेशर ज़्यादा से कम हो रहा है, है ना, ज़्यादा से कम हो रहा है, तो प्रेशर यहाँ पे ज़्यादा होगा और यहाँ पे कम होगा, तो यहाँ पे प्रेशर P2 है और ये P1 है, तो ग्राफ आ गया, ये आ गया ए से बी, ठीक है। अब हम बात करते हैं बी से सी। बी से सी में हमारे पास प्रोसेस कैसी है, isobaric, isobaric process है बी से सी में हमारे पास। बी से सी में isobaric है तो यहाँ पे क्या होगा, प्रेशर कांस्टेंट होगा। प्रेशर कांस्टेंट में इसमें बना लेते हैं पहले, प्रेशर कांस्टेंट में हमारे पास क्या आता है, प्रेशर कांस्टेंट में देखो ये साइक्लिक है तो ये भी साइक्लिक बनेगी और ये भी साइक्लिक बनेगी, ये तो याद रखो, ठीक है। तो बी से सी में हमारे पास कैसे आ जाएगा ग्राफ, बी से सी में प्रोसेस साइक्लिक isobaric है तो ये आ गया हमारे पास ये आ गया बी से सी, है ना, बी से हम कहाँ आ गए, सी पे आ गए, बी से सी पे आ गए। वो टेम्परेचर टी टू से टी वन हो गया, है ना, टेम्परेचर टी टू से टी वन हो गया। बी से सी में जाओ, आइसोबारिक, आइसोबारिक में वी और टी में ग्राफ कैसा आता है, एक स्ट्रेट लाइन आता है ना, जो हमारे पास स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होती है वैसा ग्राफ आता है। तो ये क्या आ गया हमारे पास, इस टाइप से आ गया, ये हमारे पास आ गया बी से सी में आ गया, हम आ गए बी से सी में, ठीक है। अब बात करते हैं हम सी से ए की। अब वैसे तो पता ही है हमें एक और बच गया है, वही मिलाना है, लेकिन फिर से देख लेते हैं। हम क्या करेंगे, सी से ए में जा रहे हैं, तो सी से ए में क्या होगा हमारे पास, सी से ए में हमारे पास पी टी कर्व है तो वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो ये कौन सी प्रोसेस है, आइसो कोरिक प्रोसेस है। आइसोकोरिक प्रोसेस में वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो वॉल्यूम कांस्टेंट तो यही होगी। ये हम चले गए सी से ए में, ये हम चले गए सी से ए में, इसमें भी सेम जाएगा, वॉल्यूम कांस्टेंट है तो सी से ए में चले गए। इसका मतलब क्या है, अगर आपने एक बना लिया है ना, एक बना लिया तो बाकी के दो तो ईजिली बन जाएंगे, है ना, एक बना लिया तो बाकी के दो तो ईजिली बन जाएंगे। ये साइक्लिक है तो दोनों साइक्लिक होंगे, ठीक है। एक बनाना सीख लो। यहाँ पे आपने एक क्वेश्चन नहीं किया है, आपने तीन क्वेश्चन कर लिए, आपने एक ग्राफ से तीन से भी ज़्यादा कर लिया है ना, दोनों ग्राफ में कन्वर्ट किया है। तो ऐसे ही और क्वेश्चन करते रहिए, है ना, बा, आ, मतलब ऐसे ही आप खुद से बना के ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो ये हो गया हमारे पास कि एक कर्व को दूसरे कर्व में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज हमारा क्लास नहीं हो पाया जिसमें हम हीट इंजन पढ़ने वाले थे, वो पूरी एक क्लास का टॉपिक है, तो अब हम इसको नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे। अभी तक हमारे ये सारे प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुके हैं, इन सबको रिवाइज कर लीजिए, इन सबके न्यूमेरिकल्स कर लीजिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जिसमें हम करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे हीट इंजन, ठीक है। तो चलो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बाय।
Check it.